नमस्कार मैं वर्तिका सिंग और आप देख रहे हैं क्लाउन टाइंज देखिंगे उसकी खास ख़बर अब ख़बर विस्तार से हमारे साथ है वाराशी के सिग्रा इस्ति सौरेनियोलोजी सेंटर के डरेक्टर डॉक्टर अविनाश चंद सिंग आईए जानते हैं सौरेनियोलोजी के तेरवी वर्स काड़ पर निशुल्ग परामर्स शिविर आपके द्वारा लगाय गया था उसमें लगबक कितने मरीजों को परामर्स दिया गया और क्या सिर्फ परामर्स दिया गया या उनकोई निशुल्ग इलाज भी उनका किया गया जी हम लोग ने हमेशा पिछले तेरह वर्सों से साल गेरा के ऑसर पे हमेशा निशुल्ग परामर्स से भी रखते हैं जिसका लोगों को इंतिजार भी रहता ह इसमें हम लोग ना तो निशुल परामर्स बलकि निशुल जाचे भी की जाती हैं जैसे कि इस बार हम लोग ने आई के लिए special camera मंगाया था जिसमें fundus का examination हो रहा था जो कि निशुल किया जा रहा था और CT scan या MRI जो भी हुए उस दिन वो सारे आधे दर पे हुए और जो भी जाचे बलड की हुई वो भी 50% discount पे की गई यह सारी सुविदाय दी गई इस परामर्स बर में कुछ दवाय दी गई लेकिन जैसा कि आप लोग विदित है कि neurology के मरीज में कई दवाय होती जो लंबे समय की तरह चलती है तो वो उस तरह से तो नहीं दी जा सकी लेकिन कुछ दिनों के लिए जरूर फ्री दी गई इसके जो है प्रारमिक लख्र क्या है और इससे बच्ने के उपाय क्या है मिर्गी जो है वो दिमाग की बीमारी है इसमें क्या होता है कि दिमाग में जो तरंगे पैदा अमूमन नौमल ही होती है लेकिन जब मिर्गी आती है तो अचानक रूप से बहुत तेजी से पैदा होने लगती है जिससे मिर्गी होता है मिर्गी के कारण आपकी उमर के हिसाब से डिपेंड करते हैं मिर्गी अमूमन या तो बच्चों में या बुड़ों में ज़्यादा पाई जाती है बच्चों में या तो पैदा होते समय कोई दिक्कत हुआ हो या कोई इंफेक्शन हो गया हो मेनिंजाइटिस एंकेफलाइटिस या बुजूर्ग लोगों में या तो सर में चोट लगी हो या स्ट्रोक या पैरलिसिस हुआ हो तो मिर्गी होने के चांसे बढ़ जाते हैं अमूमन इंफेक्शन होता है जो नियूरिसिस्टिस्यकोसिस या टूबर क्लोसिस उसमें भी मिर्गी आने के कारण हो सकता है था कि मैंने बताया कि मिर्गी के अलग-अलग कारण होते हैं अलग-अलग उम्र में तो बच्चों में मिर्गी से बचने के लिए आपको ये महिलाओं को जो अगर प्रेगनेंट हैं तो उनको अपना रेगुलर चेक अप कराना चाहिए और पैदा जब जहां डिलिवरी हो वो अच्छी जगह हो चाकि अगर बच्चे में कोई परिशानी होती है डिलिवरी के दोरा तो उसको तुरन ट्रीट किया जा सके उसी तरह से आपको इंफेक्शन से बचना चाहिए रेगुलर बच्चों को टीके लेने चाहिए ताकि कोई इंफेक्शन ना हो पाए जो ब्रेन में जा पाए जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जैपनी से इनके फ्लाइटिस होता था उसका भी अब वैक्सीन आ गया है तो वो सब चीज़ें से दिमाग में दोरे आने के कारण बन सकते थे उसी तरह बुजूर्गों में या जवान लोगों में सर का चोट एक बहुत बड़ा कारण है मिर्गी का तो आप जब भी अगर टू वीलर चला रहा हैं तो आपको बैतर है कि आप अपने सिर का बचाव रखें हलमेट पहने इससे आप सिर के चोट से भी और उसके होने के बाद की परिशानिया जैसे की मिर्गी उन सबसे बच सकते हैं बुजूर लोगों में स्ट्रोक से भी डिक्कत हो सकती हैं दोरे आ सकते हैं इससे बचने का उपाई यही है कि आगर आपको ब्लड प्रेशर हो या सुगर हो या कोई ऐसी लाइस्टाइल डिसॉर्डर हो तो उसको आपको पूर्टर ठीक से इलाज करना चाहिए ताकि इससे कोई परिशानी न होता है